Hello everyone, welcome back to Parcham. यहाँ मैंने आप लोगों के लिए एक सीरीज स्टार्ट की थी जिसका नाम है Governor General of India. इसके पहले मैंने गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के बारे में आपको बताया है। मैंने गवर्नर ऑफ बंगाल मतलब रॉबर्ट क्लाइव से कहानी शुरू की थी और आज हम हार्डिंग वन पर पहुंच चुके हैं। हार्डिंग वन का आप समय देखेंगे तो 1844 से 1848 के बीच का समय है। इन्हों के समय में क्या इंपॉर्टेंट इवेंट हुए हैं उनको हम डिटेल में समझते हैं, ठीक है। तो ये पूरी सीरीज चल रही है क्योंकि आपने देखा होगा Governor General of India से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बताइए पहला एंग्लो मैसूर वॉर किसके समय हुआ था, या फिर परमानेंट सेटलमेंट कौन लेकर आया था, या क्वेश्चन पूछता है कि सती प्रथा को किसने कम, अ, ख़त्म किया था, किसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। ये प्रश्न आप लोग ने फ्रिक्वेंटली किसी न किसी एग्जाम में देखे होंगे और इस सभी के प्रश्न, इस सभी प्रश्नों को मैंने कवर किया है हमारी इस सीरीज में। सो, आज हमें यहाँ पे हार्डिंग वन के बारे में बात करनी है और हार्डिंग वन के समय जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं उनको हमें चर्चा करनी है। तो आप लोगों से मैं कहूँगी कॉपी पेन लेकर बैठा कीजिए जिससे आप इंपॉर्टेंट इवेंट्स जो है वो नोट डाउन कर सकें। अदरवाइज इसकी PDF तो हमारी वेबसाइट पे मिल ही जाएगी, तो आप PDF से भी पढ़ सकते हैं या नोट्स बनाकर भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आप लोगों की मदद करने के लिए हर एक लेक्चर में मैं क्या करती हूँ, एक टेबल मैंने बनाई है जहाँ पर अभी तक जो भी मैंने, अ, गवर्नर जनरल पढ़ाए हैं उनकी इवेंट में क्या, अ, उनके समय में क्या इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं वो मैंने वहाँ पर लिख दिए हैं। फॉर एग्जांपल आप देखेंगे वॉरेन हेस्टिंग, क्योंकि ये रेगुलेटिंग एक्ट जब आता है तो उसके बाद ये पहले व्यक्ति होते हैं वॉरेन हेस्टिंग जो कि first, uh, governor general of Bengal होते हैं, राइट। तो इनके समय पे आप देखेंगे सालबाई की संधि जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है, सालबाई की संधि हुई थी इनके समय पे। रोहिल्ला वॉर हुआ था, पहला मराठा वॉर जो मैंने अभी आपसे क्वेश्चन पूछा था वो वॉरेन हेस्टिंग के समय हुआ था। Second Mysore war Warren Hasting के समय हुआ था। फिर मैंने लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में आपको बताया 1786 से 1793, इनका टेन्योर याद नहीं करना है आपको कि कितने समय तक रहे। हाँ, इनका सीक्वेंस अगर आप याद रख सको तो आप सारे इवेंट्स को रिलेट कर पाओगे। तो कॉर्नवालिस के समय तीसरा मैसूर वॉर होता है, श्रीरंगपट्टनम की संधि होती है और यही व्यक्ति हैं जो परमानेंट सेटलमेंट को लेकर आते हैं। फिर वेलिजली आए थे। वेलिजली के सबसे इंपॉर्टेंट जो इवेंट हुआ था वो था सब्सिडरी अलायंस। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। इन्होंने सहायक संधि को इंट्रोड्यूस किया था, सब्सिडी अलायंस लेकर आए थे। इसके बाद हमने बात की थी मिंटो वन। तो मिंटो वन की चर्चा आज वापस से हम करेंगे क्योंकि मिंटो वन ने ही अपने राजदूत या अपने एम्बेसडर को राजा रंजीत सिंह के दरबार पे भेजा था, जिनका नाम था मेटकॉफ। और राजा रंजीत सिंह और मेटकॉफ के बीच में ट्रिटी ऑफ अमृतसर साइन हुई थी 1809। तो दो ट्रिटी ऑफ अमृतसर हुई हैं, दोनों ट्रिटीज बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। पहली है ट्रिटी ऑफ अमृतसर जो कि 1809 में हुई थी और दूसरी ट्रिटी हुई थी 1846 में। तो आज हम इस सेकेंड ट्रिटी ऑफ अमृतसर को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। फिर <clears throat> यहाँ पे हेस्टिंग आए थे, लॉर्ड हेस्टिंग। इनके समय पे क्या हुआ था, तो इनके समय पे नेपालियों के साथ, मतलब पहला एंग्लो नेपाल वॉर या फिर गोरखा वॉर हुआ था और ट्रिटी ऑफ सगौली साइन हुई थी 1816 में। तो ये क्वेश्चन हर एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है कि सगौली की संधि कब साइन हुई थी या किसके बीच में साइन हुई थी, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो हमने अमहर्स्ट के बारे में बात की, इन्होंने पहला वर्मीज वॉर लड़ा था। विलियम बेंटिक बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, इनके समय पे ही सती प्रथा खत्म की गई थी। सती प्रथा को खत्म करने के लिए इनका सहयोग किसने दिया था? राजा राम मोहन रॉय ने दिया था, ठीक है। ये बात भी मैंने आपको बताई थी। अच्छा, इनके समय पे चार्टर एक्ट आया था 1833 और इसमें कहा था कि अब जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल है वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया होंगे। तो last governor general of Bengal भी विलियम बेंटिक थे और पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया भी विलियम बेंटिक थे। तो यहाँ विलियम बेंटिक से गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की कहानी शुरू होती है। यहाँ से आपको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की कहानी देखने को मिल जाएगी। ओके, फिर ऑकलैंड आते हैं और ऑकलैंड के समय पे फर्स्ट अफगान वॉर होता है, ठीक है। ये एक सबसे अनसक्सेसफुल जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया माने जाते हैं वो ऑकलैंड माने जाते हैं, क्योंकि इनकी जो पॉलिसी थी वो अच्छी नहीं थी। अफगान वॉर में एक तरीके से हार का सामना, हार तो हारे तो नहीं थे ब्रिटिशर्स, लेकिन एक तरीके से बहुत बेइज्जती हुई थी यहाँ पे ब्रिटिशर्स की, इसलिए ऑकलैंड को वापस बुला लिया गया था। और ऑकलैंड के बाद एलन बरो आए थे, एलन बरो को भेजा था और उनके समय पे ही फाइनली यहाँ पर अफगान वॉर का कंक्लूजन हुआ था। और ऑकलैंड के बाद जो एलन बरो आए थे उन्होंने सिंध के रीजन पे कब्जा कर लिया था। तो सिंध को एनेक्स करने का काम, सिंध पे कब्जा करने का काम किसने किया था? एलन बरो ने किया था। एलन बरो के बाद की जो कहानी है वो हार्डिंग वन की कहानी है, 1844 से 1848 के बीच में। इनके समय पे जो सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट्स आज हमें डिस्कस करने हैं वो है फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर। तो यहाँ पे आज हमें बात करनी है फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर के बारे में, हम ट्रिटी ऑफ लाहौर के बारे में, ट्रिटी ऑफ अमृतसर के बारे में और भैरवल संधि के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो तीन संधियां या तीन ट्रिटी के बारे में हमें डिस्कस करना है और फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर को हम यहाँ पे समझेंगे। ये इंपॉर्टेंट इवेंट जो है वो हार्डिंग वन के समय है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद डलहौजी आएंगे और डलहौजी आप सभी को पता है कितने इंपॉर्टेंट है। तो अगले जो वीडियो आएगा उसमें हम डलहौजी के ऊपर चर्चा कर रहे होंगे, क्योंकि 1848 में डलहौजी भारत आएगा, ठीक है। <laughs> सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एंग्लो सिख वॉर को हम समझते हैं। एंग्लो सिख वॉर को समझने से पहले हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। पीछे जाना पड़ेगा मतलब मैं आपको पूरा सिख एम्पायर थोड़ा सा ब्रीफ में बताना चाहती हूँ, जिससे आप समझ सकें कि कश्मीर कैसे आया, कश्मीर कैसे गया, कोहिनूर कैसे आया, कोहिनूर कैसे गया, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं। इस पूरे वॉर को समझने के पहले इसको मैं आपको समझाती हूँ। ये पूरा सिख एम्पायर है। सिख एम्पायर अगर बात करते हैं तो फाउंडर ऑफ सिख एम्पायर हम राजा रंजीत सिंह को कहते हैं।
और लगभग जो सिख एम्पायर रहा है ना, वो 1799 से आप देखेंगे 1849 तक रहा है, लगभग 50 साल रहा है, जिसमें भी 40 साल तो राजा रंजीत सिंह ने ही शासन किया है और बचे हुए 10 साल में इनके सक्सेसर आए, उत्तराधिकारी आए, वो इतने कैपेबल नहीं थे कि वो इतने बड़े एम्पायर को होल्ड कर पाए और ब्रिटिशर्स ने पूरे के पूरे पंजाब या सिख एम्पायर पे फिर धीरे धीरे कब्जा कर लिया। राजा रंजीत सिंह के समय सिख एम्पायर सबसे ज़्यादा एक्सपांड हुआ और सबसे ज़्यादा ये फैला। अगर आप पूरे सिख एम्पायर को समझेंगे तो ये आपका लद्दाख जम्मू का जो रीजन है वहाँ से शुरू होके आपको ये पूरा इंडस रिवर तक का रीजन आप देखेंगे, यहाँ पे सिंध, यहाँ पे सतलज रिवर है ना, ये पूरा रीजन जो है बेसिकली सिख एम्पायर का रीजन था। और राजा रंजीत सिंह की जो कैपिटल थी वो थी लाहौर। राजा रंजीत सिंह की जो कैपिटल थी वो थी लाहौर। तो एक दिन में इतना बड़ा एम्पायर नहीं बन जाता, एक दिन में इतना बड़ा एम्पायर, इतनी बड़ी आर्मी के साथ इतना सक्सेसफुल एम्पायर नहीं बन जाता। इसके पीछे बहुत लंबी कहानी होती है। तो कहानी कहाँ से शुरू होती है आप सभी को पता है, सिखों के दस गुरु होते हैं और दसवें नंबर के जो सिख गुरु होते हैं वो गुरु गोविंद सिंह जी होते हैं। और गुरु गोविंद सिंह जी ने ही खालसा पंथ की शुरुआत की थी, खालसा आर्मी की शुरुआत की थी और यही थे जो सिखों को यूनाइट करने का काम, सिखों को साथ लेके चलने का काम कर रहे थे। और इनकी जो खालसा आर्मी थी वो मुगलों के खिलाफ लड़ाई करती थी। ठीक है, अब गुरु गोविंद सिंह जी की मृत्यु के बाद, जब गुरु गोविंद सिंह जी मर जाते हैं 1708 में, उनका उनकी हत्या कर दी जाती है, उसके बाद ये पूरा भार किसके ऊपर आ जाता है? बंदा बहादुर के ऊपर। बाबा बंदा सिंह बहादुर के ऊपर ये पूरा काम आ जाता है और ये सिख जनरल कमांडर होते हैं खालसा आर्मी के। इनको लक्ष्मण देव और माधो दास के नाम से भी जाना जाता है और ये पूरी सिख आर्मी को होल्ड करते हैं। और इस इनके समय कई सारे ये बैटल भी लड़ते हैं, चाहे वो अफगान के साथ बैटल हो या फिर मुगलों के साथ बैटल हो, तो ये अपनी लड़ाई करते हैं। ठीक है, फिर 1716 में अगर हम बात करते हैं तो फर्रुख सैयर आता है और फर्रुख सैयर जो है वो ऑर्डर देता है कि जाओ बाबा बंदा सिंह बहादुर जी को पकड़ के लेकर आओ, और बंदा सिंह बहादुर जी को पकड़ लिया जाता है और उनको मार दिया जाता है। अब इनकी भी हत्या करने के बाद, इनकी भी हत्या करने के बाद ऐसी कोई यूनाइट पावर नहीं थी या एक कोई सेंट्रल पावर नहीं थी जो पूरे के पूरे सिख एम्पायर को या पूरे सिख लोगों को साथ में लेके चल सके। ऐसी कोई सेंट्रल पावर नहीं थी। हाँ, अलग अलग आर्मी चीफ और अलग अलग कमांडर इन चीफ वगैरह थे, तो उन्होंने क्या किया, छोटे छोटे हिस्से बना लिए पूरे एम्पायर के, जिसे हम मिसल कहते हैं। तो इस तरीके से पूरा सिख एम्पायर लगभग 80 सालों तक, लगभग 80 सालों तक, यहाँ पे 99 कर देते हैं, 1799, ठीक है, लगभग 80 सालों तक अगर आप बोलेंगे तो पूरा का पूरा सिख एम्पायर 12 मिसलों में डिवाइडेड था और हर एक मिसल में अपना एक लीडर था, वो अपने तरीके से रूल करते थे। इन लोग आपस में भी, मिसल के लोग आपस में भी लड़ते थे, लेकिन जब कभी अफगानी लोग या फिर मुस्लिम्स इन पे हमला करते थे तो ये लोग साथ होके, यूनाइट होके उनके खिलाफ लड़ा करते थे। तो ये बहुत लंबी कहानी चली, लगभग 80 सालों तक आप देखेंगे 12 अलग अलग मिसल्स थी और हर एक मिसल को अपने तरीके से रूल किया जाता था, लेकिन जब कोई बाहरी आक्रमण इन पे करता था तो वो यूनाइट हो जाते थे।
अगर हम बात करते हैं कि सिख एम्पायर धीरे धीरे एक्सपांड होना कब से शुरू हुआ, तो वो घटना आती है 1761 में। 1761 में क्या होता है, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत होता है। ये बात आप सभी को पता है, पानीपत का तीसरा युद्ध होता है। ये बात आ, ये किसके बीच में, मराठास के बीच में और अब्दाली के बीच में होता है। हालांकि अब्दाली जीत जाता है और मराठास हार जाते हैं, मराठास की पावर बहुत कमजोर हो जाती है, लेकिन अब्दाली जो होता है ना, उसको भी काफ़ी लॉसेज होते हैं, उसकी बहुत सारी आर्मी मारी जाती है, बहुत ज़्यादा पैसों का भी नुकसान होता है, तो वो इतना ध्यान पंजाब के रीजन पे नहीं दे पाता। तो धीरे धीरे अब्दाली की जो पकड़ है पंजाब के इस रीजन में कमज़ोर होने लगती है और फिर अब्दाली का जो बेटा आता है उसका भी ध्यान पंजाब के रीजन में नहीं आता। तो ये वही समय होता है जब मिसल के अपने अपने लीडर अपने एरिया को एक्सपांड करने की कोशिश करते हैं। और उसी समय आप देखेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट मिसल का नाम आपको याद रखना है, वो है आपका सुकर चकिया मिसल। सुकर चकिया मिसल से ही राजा रंजीत सिंह जी बिलोंग करते थे। ये आप देखेंगे ये सुकर चकिया मिसल है और यहाँ पर जन्म होता है राजा रंजीत सिंह का। तो राजा रंजीत सिंह महज 18-19 साल के होते हैं और वो पूरे सिख एम्पायर को संभालने का काम करते हैं। सबसे पहले अलग अलग जो मिसल्स होती हैं, आलू वालिया मिसल है या दूसरी जो मिसल है, अलग अलग जो मिसल्स होती हैं उनके राजाओं से बात करना शुरू करते हैं, वैवाहिक संबंध बनाते हैं, वहाँ की बेटियों के साथ शादी करते हैं और पूरा एक यूनाइटेड सिख एम्पायर की स्थापना करते हैं। तो इसलिए हम फाउंडर ऑफ सिख एम्पायर राजा रंजीत सिंह को कहते हैं, ठीक है ना। राजा रंजीत सिंह की आर्मी बहुत ही शानदार थी, इसमें सभी धर्मों के लोग थे, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, सभी धर्मों के लोग उनकी आर्मी थे में थे और उनके दरबार में भी थे। वो सभी धर्मों के लोगों को सम्मान भी देते थे और सभी राजाओं के साथ इनके व्यवहारिक संबंध भी बहुत अच्छे थे। यही रीज़न है कि इनका एम्पायर इतना फला फूला और इतना एक्सपांड हुआ। इनकी आर्मी बहुत अच्छी थी और इन्होंने नेपोलियन की मदद से अपनी आर्मी को ट्रेन भी किया था, तो इनकी आर्मी काफ़ी अच्छी थी। इसलिए यही कारण था जब तक राजा रंजीत सिंह जी जीवित थे तब तक ब्रिटिशर्स ने सोचा भी नहीं कि वो राजा रंजीत सिंह से फाइट करेंगे। इनफैक्ट उन्होंने तो 1809 में अमृतसर की संधि कर ली थी, इस डर से, किस डर से कर ली थी कि कहीं राजा रंजीत सिंह अपने एम्पायर को ईस्ट डायरेक्शन में एक्सपांड करना ना शुरू कर दे, ठीक है ना, मतलब दिल्ली तरफ आ, आना शुरू ना कर दें। तो इसलिए यहाँ पे सतलज रिवर को क्या कर दिया था, बाउंड्री बना दी थी between the Sikh empire and British East India Company. लेकिन हाँ, इस बाउंड्री में ही सिर्फ इतनी ही, मतलब ये जो संधि हुई थी 1809 की अमृतसर की संधि, उसमें केवल इतनी ही बात लिखी गई थी कि आप सतलज रिवर के, सतलज रिवर को क्रॉस नहीं करेगी आर्मी, सतलज रिवर के बाद हमारा एरिया और सतलज रिवर के पहले आपका एरिया है, सिर्फ इतनी ही बातें थी। बाकी इनके एक्सपांशन पे कोई रोक नहीं थी। तो इन्होंने फिर आगे जाके अपना लद्दाख, जम्मू, है ना, सिंध के रीजन तक ये पूरा अपना एक्सपांशन करना शुरू किया। इसलिए पांचों नदियों का जो दोआब रीजन है पूरा का पूरा सिख एम्पायर था।
ठीक है, इस तरीके से सिख एम्पायर चल रहा था। अच्छा, अब एक और घटना होती है, जैसे कि मैंने बता दिया एटीन सेंचुरी में महाराजा, महाराजा रंजीत सिंह पावरफुल होते हैं और सिख एम्पायर की नींव रखते हैं। लाहौर उनकी कैपिटल होती है। ये मुल्तान, श्रीनगर, पेशावर, रावलपिंडी, जम्मू, अमृतसर, कांगड़ा, इन सारे एरिया में कब्जा कर लेते हैं और बहुत ही फ्रेंडली रिलेशन इनके अपने पड़ोसी मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ होते हैं। अब देखिएगा, ये यहाँ ऊपर की तरफ आपको दिख रहा है अफगानिस्तान का रीजन दिख रहा है, और अफगानिस्तान के पीछे की पूरी कहानी भी मैंने आपको बताई है। ठीक है, अफगानिस्तान का जो राजा था वो था शाह शुजा दुरानी, और शाह शुजा दुरानी जो था उसको डिथ्रोन कर दिया था, है ना, उसको गद्दी से हटा दिया, तो वो बेचारा भाग रहा था और भागते भागते शरण लेने कहाँ पर आ गया, वो सिख एम्पायर में आ गया। मतलब राजा रा-, राजा रंजीत सिंह के पास शाह शुजा आ जाता है, शाह शुजा दुर्रानी आ जाता है। अच्छा, वो नादिर शाह, नादिर शाह जो कोहिनूर हीरा ले गया था, तो नादिर शाह से वो कोहिनूर हीरा किसके पास पहुंच गया था? अफगानिस्तान की इस फैमिली के पास, दुर्रानी फैमिली के पास कोहिनूर हीरा था। और जब शाह शुजा दुर्रानी आया मदद मांगने के लिए राजा रंजीत सिंह से, क्योंकि उसको तो गद्दी से हटा दिया था, डिथ्रोन कर दिया था, तो वो मदद मांगने आया राजा रंजीत सिंह के पास, शेल्टर के लिए आया। तो राजा रंजीत सिंह ने कहा कि ठीक है, हम तुम्हारी मदद करते, बदले में कोहिनूर हीरा हमको दे दो। तो ये बात है 1813, 1814 के आसपास की। तो इस तरीके से वापस से हमारा कोहिनूर हीरा हमारे पास आ जाता है। हालांकि ज़्यादा लंबे समय तक वो नहीं रह पाता। आप सभी को पता है जब डलहौजी आएंगे अगले वीडियो में, तो डलहौजी जो करते हैं वो दिलीप सिंह से, दिलीप सिंह जी जो महज 10 साल के बच्चे होते हैं उनसे कोहिनूर हीरा लेते हैं और, अ, ब्रिटिश क्राउन में, मतलब रानी के जो क्राउन होता है उस पर लगा देते हैं ना, वहाँ पे पहुँच जाता है। लेकिन फिलहाल ये अफगानिस्तान से कोहिनूर हीरा किसके पास आ गया? राजा रंजीत सिंह के पास। तो राजा रंजीत सिंह की ट्रेजरी में उनका जो राजकोष था उसमें सबसे कीमती जो चीज़ थी वो कोहिनूर हीरा ही था, जो कि अफगानिस्तान से इनके पास आया था जब इन्होंने इस दुर्रानी को शेल्टर दी थी। लेकिन एक तरीके से कैप्टिव ही होके रखा था, मतलब जेल में ही रखा था, ज़्यादा घूमने फिरने की आज़ादी जो थी वो दुर्रानी को नहीं थी और दुर्रानी की कोई सीधी मदद भी नहीं हो पा रही थी, इसलिए दुर्रानी जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास चला जाता है उनसे मदद लेने के लिए। और फिर आप लोगों को मैंने त्रिपक्षीय संधि के बारे में पहले भी बताया है। <coughs> मैंने आपको बताया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी, राजा रंजीत सिंह और इस दुर्रानी के बीच में संधि होती है और ये लोग डिसाइड करते हैं कि अफगानिस्तान की गद्दी पे वापस से दुर्रानी को बिठाएंगे, जो मैंने आपको पहला अफगान वॉर के बारे में डिस्कशन किया था। अगर आपने वो नहीं देखा तो उसके पहले वाला वीडियो आप देख लेंगे, जिससे आपको ऑकलैंड वाली जो कहानी है वो समझ में आएगी। क्लियर है? इस तरीके से कोहिनूर हीरा भारत में या फिर राजा रंजीत सिंह के पास आया था। चलिए अगली कहानी मैं थोड़ा सा और समझाती हूँ। यहाँ पर हुआ क्या था, यहाँ पर 1809 के आसपास की बात है, 1809 1810 की बात है। यहाँ पर जो हिमाचल प्रदेश का कांगड़ा रीजन है, हिमाचल प्रदेश का जो कांगड़ा रीजन है वहां पर गोरखाज ने, गोरखाज ने क्या कर दिया था, हमला कर दिया था। तो कांगड़ा के जो राजा थे उन्होंने राजा रंजीत सिंह से मदद मांगी और राजा रंजीत सिंह ने उनकी मदद भी की और गोरखा आर्मी को, जो गोरखा आर्मी है हिमाचल प्रदेश में उन्होंने, अ, कांगड़ा रीजन में अटैक किया था, तो गोरखा आर्मी को यहाँ पे उन्होंने डिफीट किया, हराया और हराने के बाद ये जो कश्मीर का रीजन था इसको एनेक्स कर लिया। तो 1819 में आप देखेंगे, अठारह सौ उन्नीस में, 1819 में कश्मीर जो है वो राजा रंजीत सिंह के पास आ जाता है। कश्मीर जो है वो राजा रंजीत सिंह के पास आ जाता है 1819 में, ठीक है। अब कितना बड़ा सिख एम्पायर है, एक व्यक्ति जो लाहौर में बैठा है वो पूरे के पूरे सिख एम्पायर को हैंडल नहीं कर सकता है, है ना। तो इसलिए यहाँ पे जो कश्मीर के, अ, कश्मीर में एक व्यक्ति थे डोगरा कम्युनिटी के, जिनको आज हम डोगरा राजा भी कहते हैं। तो डोगरा राजा जो थे उनको कश्मीर का कमान संभालने कह दिया कि आप यहाँ पे, अ, हमारे अंडर रह के कश्मीर की बागडोर आप संभालेंगे, पूरा एडमिनिस्ट्रेशन आप संभालेंगे। इस तरीके से कश्मीर को संभालने का काम किसको दे दिया, डोगरा फैमिली को दे दिया गया राजा रंजीत सिंह के द्वारा। और 89 में कश्मीर जो है वो राजा रंजीत सिंह की टेरिटरी बन चुकी थी। क्लियर है? तो आप देख रहे हैं कि राजा रंजीत सिंह की पॉलिसी किस तरीके से है, उनकी आर्मी किस तरीके से है और सिख एम्पायर किस तरीके से ग्रोथ हो रहा है, ठीक है ना। 1809 की अमृतसर की ट्रिटी के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको समझा चुका है कि मेटकॉफ और राजा रंजीत सिंह के बीच में ये ट्रिटी होती है और सतलज रिवर को यहाँ पे बाउंड्री बना दिया जाता है, ठीक है। कोहिनूर हीरा के ऊपर भी हमने चर्चा कर ली है। लेकिन आगे जाके तो एक्सपांशन हो ही रहा है, बट आगे जाके क्या होता है, महाराजा रंजीत सिंह की 1839 में डेथ हो जाती है। 1839 में महाराजा रंजीत सिंह की डेथ हो जाती है, तो एक पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी बन जाती है। तो राजा रंजीत सिंह का अब जो बेटा होगा वो सक्सेसर होगा, वो गद्दी पे बैठेगा। इसलिए यहाँ पे खड़क सिंह, जो राजा रंजीत सिंह के बेटे होते हैं खड़क सिंह, उनको गद्दी पे बिठाला जाता है और वो अगले राजा होते हैं सिख एम्पायर के। लेकिन एक साल के अंदर ही, एक साल के अंदर ही खड़क सिंह की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। खड़क सिंह जी की मृत्यु हो जाती है। तो खड़क सिंह के जो बेटे होते हैं नवनिहाल सिंह, खड़क सिंह के जो बेटे होते हैं नवनिहाल सिंह, उनको गद्दी पे बिठाने की बात होती है, ठीक है, उनको गद्दी पे बिठाने की बात होती है। लेकिन जब वो, अ, खड़क सिंह के फ्यूनरल से लौट रहे होते हैं और उसी समय नवनिहाल सिंह की डेथ हो जाती है। तो खड़क सिंह के बेटे, मतलब राजा रंजीत सिंह के बेटे खड़क सिंह की डेथ हो गई और खड़क सिंह के बेटे नवनिहाल सिंह की डेथ हो गई। अब नवनिहाल सिंह की जो वाइफ थी वो प्रेग्नेंट थी, तो यहाँ पर नवनिहाल सिंह की मम्मी ने, उनकी मदर ने सोचा, अ, चांदनी, अ, चांद कौर उनका नाम था, उन्होंने सोचा कि अब जो उनका ऐसा सोचना था कि बेटा होगा और बेटा होगा तो हम उसको गद्दी पे बिठा लेंगे, लेकिन ये तो खड़क सिंह का बेटा है ना, और खड़क सिंह के बेटे को बे-, बेटे के बेटे को आप गद्दी पे बिठाने का सोच रहे हो, जबकि अधिकार तो किसका बनता है कि महाराजा रंजीत सिंह के जो दूसरे बेटे हैं उनको गद्दी पे बिठा ला जाए। तो दूसरे बेटे थे शेर सिंह, तो शेर सिंह यहाँ पर गद्दी पर बैठ जाते हैं। शेर सिंह यहाँ पे गद्दी पे बैठ जाते हैं, लेकिन इंटरनल पॉलिटिक्स के चलते हुए 1843 में उनकी हत्या करा दी जाती है, उनको मार डाला जाता है 1843 में।
तो खड़क सिंह चले गए, नवनिहाल सिंह की डेथ हो गई और शेर सिंह की भी डेथ हो गई। अब बचता है कौन? दिलीप सिंह। अब कौन बचते हैं यहाँ पर? दिलीप सिंह बचते हैं। और दिलीप सिंह अभी कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में है अपनी मदर के साथ। या राजा रंजीत सिंह की जो सबसे मतलब नई बेगम थी, आप बोल सकते हैं कि नई महारानी थी रानी जिंदल, उनके बेटे थे दिलीप सिंह और ये लोग कहाँ थे? जम्मू में थे। तो इनको जम्मू से बुलाया जाता है और उस समय दिलीप सिंह जो होते हैं वो महज पाँच साल के होते हैं। केवल कितने साल के होते हैं? पाँच साल के होते हैं और इनको अगला राजा डिक्लेयर कर दिया जाता है और सिख एम्पायर के अगले राजा जो होते हैं वो कौन होते हैं? दलीप सिंह होते हैं। अब बहुत छोटे हैं इसलिए इनकी जो संरक्षिका होती है, मतलब जिन जो कि जब तक राजा दिलीप सिंह बड़े नहीं हो जाते तब तक रूल कौन करेगा? रानी जिंदल करेंगी। तो रानी जिंदल जो है वो पूरा सिख एम्पायर का कारभार अपने ऊपर संभाल लेती है। तो आप देखेंगे महज साढ़े चार सालों में यहाँ पर आप देखेंगे राजा रंजीत सिंह की मृत्यु होती है 1839 में, फिर खड़क सिंह, नवनिहाल सिंह, <coughs> उसके बाद शेर सिंह और शेर सिंह के बाद अब आ गए दलीप सिंह। तो साढ़े चार साल में आप देख सकते हैं यहाँ पर सिख एम्पायर में कितनी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है। तो यहाँ पे कितने सारे ग्रुप बन जाएंगे जो रानी जिंदल के सपोर्ट में होंगे, कुछ शेर सिंह के सपोर्ट में थे, है ना। इस तरीके से अलग-अलग ग्रुप बन गए और ये बात ब्रिटिशर्स को भी पता है कि कितनी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी जो है वो सिख एम्पायर में देखने को मिलेगी। तो दिलीप सिंह यहाँ पर जो है वो यंगेस्ट सन थे महाराजा रंजीत सिंह के और रानी यहाँ पे राजमाता जिंदल या रानी जिंदल के संरक्षण में उन्होंने जो है वो एम्पायर को संभालने का काम शुरू किया, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर बात करते हैं तो जो आर्मी होती है तो आर्मी का जो लीडर या वजीर हम बोल सकते हैं, तो राज, रानी जिंदल के समय हीरा सिंह डोगरा, हीरा सिंह डोगरा जो थे वो वजीर थे, लेकिन यहाँ पे अगेन पॉलिटिक्स के चलते हुए हीरा सिंह डोगरा को भी मार दिया गया 1844 में, 1844 में, ठीक है। ऐसा बताते हैं कि रानी जिंदल का लवर था लाल सिंह। रानी जिंदल का लवर कौन था? लाल सिंह। और लाल सिंह को जो है वो अगला वजीर बनाया था। तो यहाँ पे लाल सिंह और तेजा सिंह आपको दो नाम देखने को मिलेंगे। तेजा सिंह जो है इसे कमांडर बनाया गया ट्रूप का और लाल सिंह जो है इसे वजीर का टाइटल यहाँ पर दिया गया। और ये आगे चल के तेज सिंह और लाल सिंह जो है वो सिख आर्मी को धोखा दे देंगे, ठीक है। तो तेजा सिंह कमांडर बन गए, लाल सिंह वजीर बन गए। राजा कौन है? दलीप सिंह है। और उनको संरक्षण का देने का काम कौन कर रही है? तो उनकी रीजेंट है रानी जिंदल। इतनी कहानी क्लियर हुई। तो चार नाम आपको याद रखने हैं फिलहाल के लिए, चार नाम आपको यहाँ पे याद हो गए होंगे। कौन कौन? एक रानी जिंदल का नाम याद रखना है फिलहाल, रानी जिंदल के अलावा राजा दिलीप का नाम याद रखना है, लाल सिंह और तेजा सिंह का नाम आपको याद रखना है। ये चार लोग अभी यहाँ पे पूरे सिख एम्पायर को होल्ड कर रहे हैं, रन करने का काम कर रहे हैं। अब देखिएगा ये सब तो ठीक है, चल ही रहा है, लेकिन इतना खतरनाक अगर हमारा पड़ोसी हो तो हमें डर तो लगता ही है। तो यहाँ पे सिख एम्पायर का पड़ोसी कौन है? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी लगातार अपना एक्सपांशन की जा रही है। आपको मैंने एलन बरो की कहानी बताई थी।
एलन बरो ने सिख को एनेक्स कर लिया, सिंध को एनेक्स कर लिया था, सिंध, सिंध पे पूरा कब्जा कर लिया था एलन बरो ने 1843 में। पहला अफगान वॉर हो चुका था, ठीक है ना, 1842 में। फिर ग्वालियर का जो रीजन था वो भी एक्वायर कर लिया था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारी संख्या में, भारी संख्या में अपनी ट्रूप को डिप्लॉय करना शुरू कर दिया था सतलज रिवर के किनारे। भारी संख्या में अपनी ट्रूप को डिप्लॉय करना शुरू कर दिया था कहाँ पर, सतलज रिवर के किनारे। तो इससे सिख एम्पायर तो थोड़ा डरेगा ही कि आखिर, आखिर ये पड़ोसी क्या करना चाहते हैं, सिंध का रीज़न है तो सिंध को भी आपने एक्वायर कर लिया है, यहाँ पर आप सतलज रिवर के किनारे भी अपनी ट्रूप्स को लेकर आ रहे हैं, तो इनको डर लगने लगा, इनको थोड़ा सा डर लगने लगा। तो हुआ क्या, कुछ सिख ट्रूप्स ने, कुछ सिख ट्रूप ने सतलज रिवर को क्रॉस कर लिया, कुछ सिख ट्रूप्स ने, सिख आर्मी ने क्या किया, सतलज रिवर को क्रॉस कर लिया, और यहाँ पर ये हो गया ब्रीच ट्रिटी ऑफ अमृतसर का। ट्रिटी ऑफ अमृतसर 1809 वाली याद आया, जिसमें सतलज रिवर को बाउंड्री बनाया था। जब सिख आर्मी यहाँ पे क्रॉस कर गई तो यहाँ पे तो ब्रिटिशर्स को मौका मिल गया कि आपने ट्रिटी को तोड़ा है, आपने यहाँ पे बॉर्डर क्रॉस की है, तो आपको हर्जाना तो भुगतना पड़ेगा। अब यहाँ पे तो यहाँ से शुरू होती है बैटल, जिसको हम फर्स्ट एंग्लो सिख बैटल के नाम से जानते हैं, पहली आंग्ल सिख वॉर। ठीक है, इतनी चीज क्लियर है यहाँ पर। तो first Anglo Sikh war is said to have begun in December 11 1845। 1845 में जो है पहली सिख वॉर यहाँ पर शुरू होती है, because Sikh army Sutlej river को क्रॉस कर लेती है। क्यों कर लेती है वो भी मैंने बताया कि अफगानिस्तान का बैटल हो चुका था, अ, सिंध और ग्वालियर के रीजन को जो है वो इंग्लिश आर्मी ने या ब्रिटिशर्स आर्मी ने सीज कर लिया था, और इंग्लिश या अंग्रेज जो थे उनके सोल्जर्स जो है वो बॉर्डर एरिया में लगातार आते जा रहे थे, उनकी संख्या बढ़ते जा रही थी। इस रीजन से सिख आर्मी ने सतलज रिवर को क्रॉस किया और यहाँ से शुरू होती है एंग्लो सिख वॉर। अब देखिएगा, जो सिख आर्मी थी वो बहुत बड़ी थी, पचास हज़ार की सिख आर्मी थी, जबकि ब्रिटिशर्स की जो आर्मी थी वो लगभग बीस तीस हज़ार की ब्रिटिशर्स की आर्मी थी। और दोनों के बीच में दिसंबर 1845 में जो है वो वॉर शुरू होती है। बट कमांडर कौन है वहाँ पर, देखो मैंने आपको बताया था कमांडर था तेजा सिंह और वजीर था लाल सिंह, और ये लोग धो-, धोखा दे देते हैं सिख आर्मी को, ये लोग धोखा दे देते हैं। और जब कमांडर ने ही धोखा दे दिया तो ऑटोमेटिकली बिना फाइट करे जो है ब्रिटिशर्स जीत गए। यहाँ पर बेसिकली आप देखेंगे पा-, पाँच अलग-अलग बैटल्स अलग-अलग जगहों पे लड़ी जाती हैं between the British East India Company and Sikh army. वो पाँच बैटल आप सिर्फ नाम याद रखने के लिए कर सकते हैं, उनकी डेट वगैरह याद रखने की जरूरत नहीं है। मुडकी, फिरोज शाह, फिर है बुदेलबल, अलीबल और सोबरॉन। ये पाँच जगहों पे अलग-अलग जगहों पे ब्रिटिश आर्मी और सिख आर्मी के बीच में फाइट होती है। और यहाँ पे लाल सिंह और तेजा सिंह ने जो है वो धोखा दे दिया है सिख आर्मी को, जिसके कारण सिख आर्मी जो है पूरे पांचों के पांचों बैटल हार गई है। ठीक है, <coughs> और 20 फरवरी 1846 में यहाँ पर ब्रिटिश ट्रूप यहाँ पे विदाउट बैटल, बिना लड़े लाहौर तक पहुँच जाती है। बिना लड़े ब्रिटिश आर्मी लाहौर तक पहुँच जाती है just because of Teja Singh and Lal Singh. ठीक है, अब यहाँ पर इस तरीके से एंड होता है। अब जब आपके कैपिटल रीजन में आर्मी, दुश्मन की आर्मी पहुँच गई है, मतलब आप बैटल हार गए हो, आपको सरेंडर करना पड़ेगा और आपको संधि साइन करनी पड़ेगी, ट्रिटी साइन करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर अब ट्रिटी साइन होती है फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर के एंड होने के बाद। तो पहली जो एंग्लो सिख वॉर होती है वो 8 मार्च को, 8 मार्च 1846, एट ऑफ मार्च 1846 को एंड होती है और एक ट्रिटी साइन होती है जिसको हम ट्रिटी ऑफ लाहौर कहते हैं। तो याद रखेंगे 1846 में ट्रिटी ऑफ लाहौर साइन की जा रही है, ठीक है, किसके बीच में? सिखों के बीच में और ब्रिटिश आर्मी के बीच में। अब देखो यहाँ से कहानी बहुत इंटरेस्टिंग शुरू होती है। अब कहानी ऐसे शुरू होती है कि ब्रिटिश आर्मी, तो आपको पता ही, हमेशा से ब्रिटिशर्स क्या करते थे, कभी भी कोई लड़ाई होती थी तो सामने वाले को बोलते थे कि आपकी वजह से लड़ाई हुई तो कंपनसेशन, हर्जाना, वॉर में जो खर्चा हुआ वो आपको देना पड़ेगा। पहले भी आपने कहानियां देखी हैं, तो अगेन वही कहानी इन्होंने रिपीट की कि जो सतलज रिवर को क्रॉस किया था आपने, आपकी आर्मी ने, उसके कारण बैटल हुई है, हमारा नुकसान हुआ है, तो आपको हर्जाना तो देना पड़ेगा। और <coughs> एक करोड़ रुपए, एक करोड़ रुपए जो है वो हर्जाना मांगा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सिख एम्पायर से। तो सिख एम्पायर के पास एक करोड़ रुपए तो नहीं थे ब्रिटिशर्स को देने के लिए, और ब्रिटिशर्स इससे कम में तैयार भी नहीं हो रहे थे। वो तो कह रहे थे कि हमको तो एक करोड़ रुपए चाहिए, हमें वॉर का कंपनसेशन चाहिए। अब क्या किया जाए? तो यहाँ पर देखिएगा, तो इनकी नज़र बेसिकली दोआब रीजन पे थी, और आप सभी को पता है कि दोआब रीजन बहुत फर्टाइल होता है, वहाँ पर प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है। जब प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो आपको टैक्स भी आप ज़्यादा वसूल सकते हो ना। तो बेसिकली यहाँ पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो नज़र थी वो जलंधर दोआब पे थी। तो उन्होंने बोला अच्छा आप एक करोड़ रुपये हमको कंपनसेट नहीं कर पा रहे हैं, कोई बात नहीं, एक काम करो, दोआब का रीज़न, जो जलंधर दोआब का रीज़न है वो आप हमको दे दो। <coughs> जलंधर दोआब जो कि व्यास रिवर और सतलज रिवर के बीच में लोकेटेड था, तो जलंधर दोआब का, दोआब का रीजन जो है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास चला गया। ठीक है, अब यहाँ पे वो डोगरा जो थे, आपके डोगरा राजा जो कि जम्मू एंड कश्मीर के रीजन में रूल कर रहे थे अंडर द सिख एम्पायर, उन्होंने सोचा कि सिख एम्पायर की हालत तो बहुत ख़राब है, अब मुझे अपना अलग एम्पायर, अपना एक अलग किंगडम बनाना चाहिए। तो उन्होंने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को कहा कि हम आपको एक करोड़ रुपए तो सिख दे नहीं पा रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, आपको पचहत्तर लाख रुपए देते हैं, हम आपको पचहत्तर लाख रुपए देते हैं और ये जो कश्मीर का रीज़न है आप हमको दे दो। तो इस तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे कि जो डोगरा राजा थे उन्होंने पचहत्तर लाख में कश्मीर का रीज़न खरीद लिया, ले लिया और अपना सेपरेट या इंडिपेंडेंट जो है वो वहाँ पे कश्मीर एम्पायर की शुरुआत कर दी, कश्मीर के रीजन में अपना एम्पायर बनाया। तो आप लोग हमेशा जब कश्मीर के बारे में बात करते हैं तो डोगरा आर्मी या डोगरा सॉरी डोगरा राजा के बारे में आप ज़रूर डिस्कशन करते हैं। ठीक है, तो ये जो संधि हुई थी, ये जो ट्रिटी हुई थी, इसको हम ट्रिटी ऑफ अमृतसर कहते हैं।
ट्रिटी ऑफ अमृतसर 1846 में, 1846 में हुई थी, ठीक है, जो कि, अ, राजा गुलाब सिंह, राजा गुलाब सिंह और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुई थी, क्योंकि सिख जो थे वो पे नहीं कर पा रहे थे 1 करोड़ रुपए, इसलिए 75 लाख रुपए देकर कंपनी को, 75 लाख रुपए देके कंपनी को गुलाब सिंह ने कश्मीर के रीजन को अपना लिया था और इसे ही हम ट्रिटी ऑफ अमृतसर कहते हैं 1846 में, ठीक है। ये 1846 की कहानी इतना समझ में आया। आगे बात करते हैं तो क्या-क्या हो गया ट्रिटी की, क्या-क्या बातें हो गई। पहली बात हो गई कि 1 करोड़ रुपए दो, 1 करोड़ नहीं दे पा रहे तो एक काम कर दो, जलंधर दोआब का रीजन दे दो, जलंधर दोआब ले लिया। जलंधर दोआब के बाद भी इनको चैन नहीं पड़ा तो इन्होंने कहा कि ठीक है, यहाँ पे 75 लाख रुपए में कश्मीर को बेच दिया गुलाब सिंह जी को, गुलाब, गुलाब सिंह जी को यहाँ पर बेच दिया 75 लाख रुपए में। फिर क्या कहा यहाँ पे हेनरी लॉरेंस ने, हेनरी लॉरेंस ने प्लान किया कि जो, आ, सिख एम्पायर है उसमें एक ब्रिटिश रेसिडेंस रहेगा, तो यहाँ पे एक ब्रिटिश व्यक्ति को, एक ब्रिटिश, अ, एम्बेसडर को या राजदूत को या रेसिडेंट को अपॉइंट कर दिया गया कहाँ पे, लाहौर में। तो एक ब्रिटिश रेसिडेंट को रखा गया, ब्रिटिश रेसिडेंट को रखा गया कहाँ पे, लाहौर में, ठीक है। और फिर इनको बोला गया <laughs> आपको इतनी बड़ी आर्मी, 50,000 की जो सेना थी आपकी, इतनी बड़ी आर्मी रखने की क्या ज़रूरत है, हमारी आर्मी तो है, ज़रूरत पड़ेगी तो हमारी आर्मी आपको मदद करेगी। तो इनको बोला गया कि अपनी आर्मी को रिड्यूस करो, तो आर्मी को रिड्यूस करने की बात यहाँ पर बोल दी गई, आर्मी को रिड्यूस करने की बात कर दी गई। इसके अलावा इन्होंने कहा कि हाँ, हम राजा दलीप सिंह को, राजा दिलीप सिंह को सिख एम्पायर का राजा मानते हैं। इन्होंने दिलीप सिंह जी को जो है वो सिख एम्पायर का राजा मांग-, माना, लाल सिंह को वजीर माना, लाल सिंह को वजीर माना और रानी जिंदल को यहाँ पे संरक्षिका या रेजेंट माना। तो यहाँ पे इसमें कोई चेंजेस नहीं हुए थे, दिलीप सिंह जी राजा थे, लाल सिंह वजीर थे और रानी जिंदल रीजेंट थी। तो ये सारी ची-, चीज़ें ट्रिटी ऑफ लाहौर के अंदर हुई। तो यहाँ पर देखेंगे ट्रिटी ऑफ लाहौर और ट्रिटी ऑफ अमृतसर पैरेलल चल रही हैं। ट्रिटी ऑफ लाहौर जो साइन हो रही है वो सिख एम्पायर और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हो रही है, जबकि ट्रिटी ऑफ अमृतसर गुलाब सिंह और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हो रही है और दोनों ट्रिटी पैरेलल चल रही हैं, इसलिए दोनों ट्रिटीज को आप अलग-अलग याद रख सकते हैं। क्लियर है? इस तरीके से ट्रिटी ऑफ अमृतसर के अंतर्गत 16 मार्च 1846 को गुलाब सिंह जी को कश्मीर हैंड ओवर कर दिया गया। कश्मीर इस तरीके से गुलाब सिंह जी के पास पहुंचा जो कि डोगरा राजा थे। इतनी चीजें क्लियर हो गई, इतनी चीजें। अब देखो ये जो संधियां हुई थी, चाहे वो अमृतसर की हो या लाहौर की हो, इससे सिख की जो, सिख एम्पायर की जो जनता थी, जो पब्लिक थी, वो खुश नहीं थी, वो बिल्कुल खुश नहीं थी कश्मीर के मुद्दे पे कि ऐसा कैसे आपने कश्मीर को दे दिया है ना, ऐसे कैसे आप हमारे एरिया में रेजिडेंट रखने लगे है ना, रेसिडेंट रखने लगे। तो सिख जो व्यक्ति थे, वहाँ की जनता जो थी, वहाँ की जो आर्मी थी, वो खुश नहीं थी। तो उन्होंने क्या कर दिया, रिबेल कर दिया, उन्होंने विद्रोह कर दिया। अब एक चीज़ बताओ, कोई इतना ब्रिटिश आर्मी जो इतनी बड़ी बड़ी टेरिटरी को एनेक्स कर सकता है तो एक छोटे से विद्रोह को नहीं दबा सकता, बिल्कुल बहुत ईजिली दबा सकता है। तो यहाँ पे सिख आर्मी ने, सॉरी, यहाँ पे जो ब्रिटिशर्स आर्मी है उन्होंने सिख के रिवॉल, रिवेल को, उनके विद्रोह को ख़त्म कर दिया। अब उन्होंने बोला नहीं, अब ट्रिटी ऑफ लाहौर तो ठीक ही है, अब हम एक और ट्रिटी करेंगे, अब हम एक और ट्रिटी करेंगे। तो ट्रिटी ऑफ लाहौर तो कंसिडर हो ही रही थी, चल ही रही थी। ट्रिटी ऑफ लाहौर से जनता खुश नहीं थी, लोग खुश नहीं थे, लेकिन उसके बाद अगेन एक और ट्रिटी साइन की गई जिसका नाम है ट्रिटी ऑफ भैरोबल। ये भी घटना 1846 की है। ट्रिटी ऑफ भैरोबल साइन की गई और ये जो ट्रिटी थी ये तो और भी ज़्यादा ह्यूमिलेटेड थी और भी ज़्यादा अपमानजनक थी। इसमें क्या कहा गया ट्रिटी ऑफ भैरोबल में, ये जो सिख आर्मी ने, सिख लोगों ने जो विद्रोह किया है उसका कारण है रानी जिंदल। रानी जिंदल ने लोगों को भड़काया है। तो एक काम करो रानी जिंदल जी, आप बस में बैठो और जाओ बनारस, हम आपको वहीं पे पेंशन देंगे। तो रानी जिंदल को भेज दिया बनारस पेंशनर के रूप में कि हम आपको वहाँ पे पेंशन देंगे, ठीक है। अब रानी जिंदल तो गई, तो रानी जिंदल कौन थी? रीजेंट थी ना, संरक्षिका थी, जिसके, जिनके अंडर पूरा एम्पायर रन हो रहा था। और लाल सिंह आपके कौन थे? वजीर थे, है ना। लाल सिंह कौन थे? वजीर थे। इसके अलावा दिलीप सिंह तो राजा है ही। तो यहाँ पर वजीर है, दिलीप सिंह राजा है, लेकिन ये जो रेजेंट थी रानी जिंदल, संरक्षिका थी, संरक्षिका थी, इनको बनारस भेज दिया गया। अब एम्पायर कैसे चलेगा? तो एम्पायर चलाने के लिए हेनरी लॉरेंस ने कहा कि हम छह सरदारों का एक ग्रुप बनाएंगे, एक काउंसिल बनाएंगे, सॉरी एट सिक्स का, एट सिक्स सरदारों का हम क्या करेंगे, एक काउंसिल बनाएंगे, ऐसा हेनरी लॉरेंस ने कहा। और यही जो आठ सिख लोगों का, आठ सिख लोगों का ये जो सरदारों का ग्रुप होगा वही अगला रेजेंट होगा, वही रेजेंट होगा और उन्हीं के अंडर जो है वो सिख एम्पायर रन होगा। ये ट्रिटी ऑफ भैरोबल की बात थी। क्लियर है? तो देखेंगे आठ सिख सरदारों का यहाँ पर एक काउंसिल बनाया under the British resident Henry Lawrence, और यही अगले रेजेंट होंगे जो कि इस पूरे सिख एम्पायर को चलाएंगे। महाराजा रणजीत सिंह, सॉरी महाराजा दिलीप सिंह राजा होंगे और वजीर लाल सिंह होंगे। इस तरीके से ये पूरा ट्रिटी ऑफ भैरोबल साइन हुआ। तो ये बातें थी आपकी पहली एंग्लो सिख वॉर की, ठीक है। अब जब डलहौजी के बारे में बात करेंगे तो हम सेकेंड नंबर की एंग्लो सिख वॉर को वहाँ पे डिस्कस करेंगे। आई होप आपको ये पूरी बैटल समझ में आई होगी। तो इस बैटल में आपको मुख्य तौर पे तीन बातें याद रखनी है, treaty of Amritsar, treaty of Lahore और ट्रिटी ऑफ भैरोबल। क्या क्या उसके क्लॉजेस थे वो बातें आपको याद रखनी है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। और ट्रिटी ऑफ अमृतसर में तो अक्सर लोग कंफ्यूज होते हैं क्योंकि दो बार हुई थी, एक 1809 में और एक 1846 में। और 1846 की थोड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है 370 के बाद से, है ना, तो इसलिए आप इसको थोड़ा सा याद रख लेंगे। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले Governor General of India के साथ। तब तक अपना ध्यान रखेंगे। Take care.